तो हेलो एवर्यवन कैसे अब सब्सक्राइब आप सब्सक्राइब यूज़ इस अब बाते चल रही है ओफिसल नोटिफिकेसे निया पर तहीं ना करीं बाते जरूर चल रही है ओपन बुक एग्जाम की अरे भी आप यह ओपन बुक एग्जाम क्या होते हैं अब आप लोग जैसे एग्जाम देने जाते थे पीचर का किता था बेटा किसी के पास कोई piece ओ paper तो नहीं है है तो बाहर क्या हो यह होता थी यह थी आप जिंदगी अब आई की mentor जिंदगी बेटा आपनी सारी किताबे लेके पेपर में देने जो सारी किताबे लेके सारा study material ल आप से करेंगे open book exam इसमें क्या बड़ी बात है कि open book exam है औरे कोई भी कर लेगा बस किताब यह देखनी है अच्छा इन्होंने पूछा कि बाबाब कब आया देख लिए अच्छा इस साहल है लिग दिया इतना असानी होगा अब CBSC भी अब CBSC को उपर है ना पिर लिए कापी CBSC का जो में गोल है ना CBSC का यहां पर CBSC का में जो गोल है वो सिफ इतना है कि बहुत बच्चे को हमाएं हमें क्या करवाने हैं concepts के लिए करवाने हैं आपको क्यों लगता है कि आपकी questions केस प्रकार से आएंगे आपको questions पूछे जाएंगे आपकी conceptual clarity के उपर conceptual clarity के उपर अब यह नहीं कुछेंगे आप से कि जैसे आप तो कोई जैसे French revolution है तो French revolution के कुछ main features बता दो यह बता दो French Revolution हुई क्यों यह बताओ, French Revolution का main goal क्या था, French Revolution के benefits क्या थे, disadvantages क्या क्या थी, French Revolution से पूरी दुनिया पर क्या प्रभाप पड़ा, अब यह questions है, यह कोई book के अंदर नहीं लिखे होते है, यह आपकी खुद की understanding है, जिनने आप, जो book के अंदर based facts हैं, based facts हैं, उनकी मदद से निकाल कुछ समझे क्या कहना चाता हूँ मैं, यानि की open book exams केंदे क्या होता, आपके simple questions नहीं हैंगे, आपके उपर हैं, आपके पास हैंगे questions conceptual clarity के उपर, किसके उपर हैंगे, आपके questions हैंगे conceptual clarity के उपर, और वो concepts आप किस तरीके से develop करोगे, base facts जो कि आपको आपकी NCRT से मिलेंगे यानि कि अगर पूछ लेगे भई French Revolution के बारे में, तो क्या पूछेंगे, भई French Revolution के mean goal क्या था, French Revolution हो ही क्यों, कहां से शुरू ही, किस तरीके से खतम ही, process को define करो, इसके क्या benefits थे, क्या disadvantages थे, आपकी इसके उपर क्या राय है, यानि कि यह क्या पूछना जाते हैं, राय पू किस तरीके से करना है, वो जो ideas है, वो आपको present करना है, और आपके ideas कितने ज्यादा खुबसूरत है, कितने ज्यादा आपके ideas बढ़िये हैं, किस तरीके से आप अपने ideas को present कर पाते हो, यह सारी सारी चीजिए आपका इस साल का base रहने वाली है, और यही open book exam का सबसे mean कि आप यहां पर actual के अंदर जो होता था ना, बच्चे दो तीन रिटे माल के आजाते थे, ऐसा से लिखने है, लिखके आजाते थे, अब उनका सही कहते है ना, परदा फास अब वो यहां पर होगा, क्यों जिसके बास यह जीतेगा, अब आपको देखने कि आपको यहां तो किसी को पता है कि मैं इस चीज पढ़ रहा हूं तो मैं क्यों पढ़ रहा हूं, अब हत्या से जादा बच्चे को यही नहीं बता होता हूं कि हम इंग्लिस लिटेशर के बढ़ते हैं, हिंदी के बढ़ते हैं, अगर मैं आप लगों से पूछा हूं क्यों आपका सुर्स का मतलब क्या है, चैप्टर से आप समझे ना क्या चाथ तो इस चैप्टर से आपनी क्या सीखा, यह सारे जो पॉइंट्स है इसी क्लास को लेने के लिटा मजा आएगा, क्योंकि यहां पर किताबी ज्यान से ज्यादा, आप लोगों के साथ इंट्रेक्ट रनने का जो मजा इस साल के लिए और इस साल मैं विजिद गावडिया, आप लोगों को पर और जा रहा हूं, क्लास 9 इंग्लिस, अभी तक कोई प्लैंस नहीं है, और अगस्त तक आपका जब आदा समेस्टर हो जाएगा, उसके बाद हम लोग साइज साइंस इनके लिए भी वीडियो से रहे लेकिन अभी हमाल पास जो हमने study materials, जो हमारी पूरी presentation से हमने अभी तक, जो अभी तक clear कर चुके हैं, क्योंकि हम एक बार पहले पूरा material बनाएंगे, उसके बाद ही अपनी वीडियो को उसके उपर काम करना चाहेंगे, ऐसा नहीं कि बीच में material रुप जाए, आपकी video lecture करेंटी भी नहीं लेंगे, पर class 9th English, class 10th English, class 11th की English, और class 12th की English, इस चारो क्लास को English जो है, आनल मुल्ली institution के उपर, यानि कि AMI के उपर, पढ़ाने की जिम्मेदारी है मेरी, मैं बढ़ाओंगा, रजजद गावडिया, हम बढ़ाएंगे, आनल मुल्ली institution के उपर, मैं ये स सारे subject cover करूँगा, और class 12th English के साथ साथ, मैं class 12th की business studies भी महीं करूँगा, business studies का भी महीं टीचर हो, मैं class 12th की business studies भी महीं करूँगा, ठीक है, तो चले, अब आपको में तो बता दे class 9th के अंदर की class 10th क्या चीज है, class 9th के अंदर किस प्रकार से board examination, सारा setup जो है ना, अब यादिया झाल़ा, अब आपको!